फटाक 30 सेकंड में हर खबर डाउनलोड कीजिए Tak App.
दो नए देश बनाए जा रहे हैं। एक देश चुने हुए अरबपतियों का, उस देश में हवाई जहाज, हाई टेक्नोलॉजी, धन, स्टॉक मार्केट का पैसा, उस देश में जो भी आप चाहते हैं, जितना भी देश का धन आप चाहते हो, आप ले सकते हो। और दूसरा देश हमारे प्यारे देशवासियों का, करोड़ों लोगों का देश, एक अमीर देश, 100, 200, 500 लोगों का, और एक गरीब देश हिंदुस्तान के करोड़ों लोगों का।
दो देश बनाए जा रहे हैं, एक चुने हुए अरबपतियों का है, उसमें देश का जितना भी धन चाहते हैं वो मौजूद है। दूसरा गरीब देश है जिसमें बहुसंख्यक जनता है। ये कहना है राहुल गांधी का, जो पहुंचे थे छत्तीसगढ़, जहां वे BJP और RSS पर जमकर बरसते नजर आए। नमस्कार, मैं हूं आकांक्षा और आप देख रहे हैं MP Tak. छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर पहुंचे थे राहुल गांधी और वहां पहुंचकर BJP और RSS और प्रधानमंत्री मोदी पर उन्होंने खूब निशाना साधा। उन्होंने कहा कि मैंने लोकसभा में एक भाषण दिया, मैंने कहा था कि हिंदुस्तान के सामने दो तीन बड़ी चुनौतियां हैं। BJP और उसकी विचारधारा देश के लिए सबसे बड़ा खतरा है। सबसे भयंकर ये है कि दो देश बनाए जा रहे हैं, एक चुने हुए अरबपतियों का देश है, उसमें देश का जितना भी धन चाहते हैं वो मौजूद है। वहीं दूसरा गरीब देश है जिसमें बहुसंख्यक जनता है। उन्होंने कहा कि इस देश की तरक्की किसी पार्टी की देन नहीं है, ये किसानों, मजदूरों, कारीगरों की वजह से है।
BJP आज एक देश को दो देशों में बांट रहा है। दो नए देश बनाए जा रहे हैं। एक देश चुने हुए अरबपतियों का, उस देश में हवाई जहाज, हाई टेक्नोलॉजी, धन, स्टॉक मार्केट का पैसा उस देश में जो भी आप चाहते हैं, जितना भी देश का धन आप चाहते हो, आप ले सकते हो। और दूसरा देश हमारे प्यारे देशवासियों का, करोड़ों लोगों का देश, एक अमीर देश, 100, 200, 500 लोगों का, और एक गरीब देश हिंदुस्तान के करोड़ों लोगों का। ये सोचते हैं दो देश बनाने से जो गरीबों का देश है वो शांत बैठा रहेगा। वो सोचते हैं कि गरीबों में शक्ति नहीं है, सोचते हैं कि हिंदुस्तान का गरीब डरता है, मगर हिंदुस्तान का गरीब किसी से नहीं डरता है। और अगर इस हिंदुस्तान को किसी ने यहां तक पहुंचाया है, जो ये बात करते रहते हैं 70 साल में क्या हुआ, अगर इस देश में प्रगति हुई है, तरक्की हुई है, तो ये किसी पार्टी की देन नहीं है। ये हिंदुस्तान के किसान, हिंदुस्तान के मजदूर, हिंदुस्तान के गरीब लोगों की देन है। तो
राहुल गांधी सिर्फ यहाँ पर नहीं रुके, आगे उन्होंने कहा कि देश में केवल 100 लोगों के पास 40% धन है, ऐसा हिंदुस्तान हम होने भी नहीं देंगे। तरक्की होगी तो सबकी होगी। वहीं सरकार यानी कि छत्तीसगढ़ सरकार के काम को लेकर राहुल गांधी ने कहा कि छत्तीसगढ़ में ये पहला कदम है, ये आपका धन है जो हम आपको वापस कर रहे हैं। हमने मजदूर न्याय योजना की राशि को बढ़ाने के लिए सीएम भूपेश बघेल से कहा है, किसान को दिया पैसा जाया नहीं गया, किसान रोज जादू करता है। आज धान का प्रोडक्शन छत्तीसगढ़ में बढ़ गया है।
और अगर हम किसानों की मदद करते हैं तो फिर हमें छत्तीसगढ़ के गरीब मजदूरों की भी मदद करनी पड़ेगी। और यह पहला कदम है। यह मत सोचिए, छत्तीसगढ़ के गरीब लोगों को यह नहीं सोचना चाहिए कि बात यहीं अटक जाएगी, बात यहां नहीं अटकेगी। यह पहला कदम है, आपका धन है, यह धन हम आपको वापस दे रहे हैं।
चीफ मिनिस्टर ने कहा छह हजार रुपए साल के तीन किश्तों में। बघेल जी थोड़ा बढ़ा दीजिए, थोड़ा सा बढ़ा दीजिए। हाँ, मतलब मेरा काम बात को थोड़ा और आगे बढ़ाने का है। देखिए, अच्छा लगता है जब किसान, जब सुनने को मिलता है कि छत्तीसगढ़ में हमने किसान की मदद की और एकदम पूरे प्रदेश को फायदा हुआ। वो पैसा जो 2500 रुपए वो जाया नहीं हुआ, वो हमने किसान को दिया और किसान ने जो रोज किसान जादू करता है अपने खून पसीने के साथ, किसान ने जादू किया और छत्तीसगढ़ का जो धान का प्रोडक्शन था एकदम से बढ़ गया।
आपको बता दें कि कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने रायपुर के साइंस कॉलेज में अमर जवान ज्योति की आधारशिला रखी। उन्होंने मंच पर ही कपड़ा हटाकर शिलान्यास किया। ये अमर जवान ज्योति माना में सीएएफ बटालियन में बनाई जाएगी। इससे पहले राहुल गांधी ने इस संबंध में डॉक्यूमेंट्री भी देखी। इसके साथ ही उन्होंने राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना की भी शुरुआत की। इस योजना के तहत पहली किश्त में इकहत्तर करोड़ रुपए का भुगतान छत्तीसगढ़ के किसानों को किया जाएगा। वहीं इस पूरे कार्यक्रम के दौरान वे अपनी स्पीच में BJP के ऊपर और प्रधानमंत्री मोदी के ऊपर काफी बरसते हुए नजर आए। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ से जुड़ी तमाम खबरों के लिए बने रहिए MP Tak के साथ।